बच्चों, ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर जीवों की सतासी लाख प्रजातियां हैं। इन प्रजातियों के योग्य अध्ययन के लिए हमें उनकी समानताओं के आधार पर और उनकी विभिन्नताओं के आधार पर उनके गुट बनाना अनिवार्य है। प्राचीन समय में कार्ल लिनायूस, हेक्केल जैसे महान वैज्ञानिकों ने जीवों का वर्गीकरण करने का प्रयास किया था। सन उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिकन परिस्थिति विज्ञान शास्त्री रॉबर्ट हार्डिंग विटेकर ने अपनी वर्गीकरण की पद्धति को सबके सामने रखा। इस पद्धति में जगत के पांच गुटों को रखा गया था जो इस प्रकार से थे: जगत मोनेरा, जगत प्रोटिस्टा, जगत कवक, जगत वनस्पति वर्गीय, जगत प्राणी वर्गीय। वैज्ञानिक विटेकर ने इस वर्गीकरण के लिए किस बात का आधार लिया था, इसे समझने की कोशिश करते हैं। विटेकर ने प्राणियों का ये वर्गीकरण करते समय निम्नलिखित विशेषताओं के बारे में विचार किया था। एक, कोशिका संरचना की जटिलता। इसका अर्थ है कोशिका की संरचना सरल है या जटिल है। दो प्रकार की कोशिका संरचनाएं होती हैं, आदि केंद्र की और दृश्य केंद्र की। आदि केंद्र की कोशिका, इसे अंग्रेजी में प्रोकैरियोटिक कहा जाता है। इसमें प्रो का अर्थ आदि और कार्योन का अर्थ केंद्रक होता है, इसीलिए इन्हें आदि केंद्र की कहा जाता है। इसका अर्थ है कि इन जीवों में मूल केंद्रक नहीं होता है। मूल केंद्रक में कोशिका झिल्ली होती है जिसमें डीएनए अणु होते हैं। वे अंग जिनमें झिल्ली होती है जैसे हरित लवक अर्थात क्लोरोप्लास्ट, तंतुकणिका अर्थात माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी शरीर अर्थात गोल्गी बॉडी, अंतःप्रद्रव्ययी जालिका अर्थात एंडोप्लाज्मिक जालिका इनमें नहीं होती है। आदि केंद्र की कोशिकाओं में आनुवंशिकी सामग्री संपूर्ण कोशिका में वितरित होती है। दृश्य केंद्र की कोशिका, अंग्रेजी में इसे यूकैरियोटिक कहा जाता है। इस शब्द में यू मूल इस अर्थ में है और कैरियन का अर्थ केंद्रक है। इसकी संरचना जटिल होती है और आदि केंद्रक कोशिका की तुलना में अधिक प्रगत होती है। कोशिका में मूल केंद्रक होता है, इसका अर्थ यह है कि केंद्रक में झिल्ली होती है। झिल्ली से संबंधित अन्य कोशिका अंग प्लास्टिड अर्थात प्लास्टिड्स, गोल्गी अर्थात गोल्गी जटिल, लाइसोसोम्स अर्थात लिसोसोम्स और तंतुकणिका अर्थात माइटोकॉन्ड्रिया आदि मौजूद होते हैं। दृश्य केंद्र की में आनुवंशिकता से संबंधित सामग्री झिल्ली युक्त अवयव में बंद रहती है।
आदि केंद्रक कोशिका, दृश्य केंद्रक कोशिका। ये प्राचीन आदि होती है। ये एक प्रगत पद्धति की कोशिका होती है। मूल केंद्रक नहीं होता है, मूल केंद्रक होता है। झिल्ली से संबंधित कोशिका अंग नहीं होते हैं, झिल्ली से संबंधित कोशिका अंग होते हैं। विद्यार्थी मित्रों, इस प्रकार विटेकर ने जिन जीवों के मूल गुटों की खोज की थी वे थे आदि केंद्रक और दृश्य केंद्रक। जीव जंतु, आदि केंद्रक, दृश्य केंद्रक। विटेकर द्वारा इस वर्गीकरण के लिए जो दूसरी सीमा तय की थी वो थी जीवों की जटिलता। इसका अर्थ है कि जीव का निर्माण कितनी कोशिकाओं से हुआ है, वो एक कोशिका या अधिक कोशिकाओं से निर्मित है। मुख्य रूप से दो प्रकार की जटिलताएं हैं, एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय। एक कोशिकीय जीव, इन जीवों के शरीर में एक कोशिका होती है। ये आदि जीव होते हैं, जैसे बैक्टीरिया और अमीबा। बहुकोशिकीय जीव, ये जटिल और प्रगत जीव होते हैं। इनके शरीर में अनेक कोशिकाएं होती हैं, जैसे केंचुआ, मानव इत्यादि। इस प्रकार बच्चों, आदि केंद्रक ये हमेशा एक कोशिकीय जीव होते हैं, परंतु दृश्य केंद्रक में एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय दोनों प्रकार के जीव पाए जाते हैं। अगले स्तर के वर्गीकरण के लिए आइए ये चार्ट देखते हैं। जीव जंतु दो गुटों में बंटते हैं, दृश्य केंद्रक बहुकोशिकीय और एक कोशिकीय। आदि केंद्रक एक कोशिकीय। विटेकर ने जो तीसरी सीमा निर्माण की थी वो थी पोषण का तरीका, अर्थात खान पान का तरीका। वो वर्गीकरण इस प्रकार है। पोषण का तरीका, स्वयं पोषी। वे जीव जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं वे स्वयं पोषित्व को दर्शाते हैं। पौधों की कोशिकाओं में हरे रंग के पर्णहरित होते हैं। सारे हरे पेड़ पौधे इस गुट में आते हैं। वनस्पति वर्गीय जगत के जीव इस गुट में आते हैं। मृतोपजीवी पोषी, ये जीव अपना खाना स्वयं नहीं बना पाते हैं। वे मृत पौधे और प्राणियों से अन्न सोखते हैं। इसी कारण से उन्हें मृतोपजीवी कहा जाता है और मृतोपजीवी या सोखने वाले जीव कहा जाता है। इसका उदाहरण कवक गुट के जीव हैं, उदाहरणार्थ म्यूकोर, मशरूम आदि। परपोषी, ये जीव भी अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते हैं। वे या तो भोजन के रूप में पौधे या फिर अन्य प्राणियों को खाते हैं। इस गुट में प्राणी वर्गीय जीव आते हैं, उदाहरण के लिए गाय, हिरन, शेर और लोमड़ी जैसे जानवर। चौथे प्राचल के रूप में विटेकर ने जीवन पद्धति को चुना है। जीवन पद्धति में तीन प्रकार बताए गए। जीवन पद्धति उत्पादक, ये जीव प्रकाश संश्लेषण की मदद से शर्करा का निर्माण करते हैं, जैसे सारे वनस्पति। दो भक्षक, वे प्राणी जो पौधे या फिर अन्य प्राणियों को खाते हैं, जैसे सारे प्राणी मात्र।
विघटक, कवक, बैक्टीरिया, मृतोपजीवी ये इस वर्ग में आते हैं। ये पौधे और प्राणी के मृत शरीर पर जीवन निर्वाह करते हैं। पांचवा और अंतिम प्राचल वंशावली से संबंधित है। इसके आधार पर कौन से जीव प्राचीन है और कौन से जीव प्रगत है, ये बातें हमें पता चलती हैं। विटेकर ने पहले आदि जीवों को रखा, फिर जटिल जीवों को और अंत में प्रगत जीवों को रखा। यह विटेकर द्वारा किया गया वर्गीकरण था। बच्चों, आप भी अपनी खुद की वर्गीकरण पद्धति तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आपको बिल्ली, तोता, बतख, मछली, बंदर जैसे जानवरों की विशेषताओं की सूची बनानी पड़ेगी। बच्चों, अभी हमने विटेकर की वर्गीकरण पद्धति के बारे में पढ़ा। अब आप लिनायुस और विटेकर की वर्गीकरण पद्धति में तुलना कर सकते हैं। इससे आपको लिनायुस की पद्धति की कमियां समझने में आसानी होगी और आप ये भी समझ पाएंगे कि नई पद्धति निर्माण करने की जरूरत क्यों पड़ी।